Hello guys, welcome to my channel Shri SSN world. कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। तो ये सबसे ज़्यादा ये चीज़ है कि DSSB ने अपनी एग्ज़ाम डेट जारी कर दी है, बहुत सारे एग्ज़ाम की डेट जारी की है और मार्च एंड तक का उन्होंने एग्ज़ाम डेट का शेड्यूल दे दिया है। तो बहुत सारे बच्चों के माइंड में ये चीज़ आ रही होगी कि E M I, sorry, DSSB, TGT and PGT जो भी टीचिंग एग्ज़ाम है उनकी, उनका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है और कब नहीं हो सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये बात कहना चाहूँगी कि जो DSSB ने एग्ज़ाम डेट जारी की है तो बहुत से एग्ज़ाम जो पेंडिंग पड़े थे उसकी डेट जारी की है और एक दो एग्ज़ाम जो हैं वो करंट में फॉर्म फिल करवाए थे उसकी भी उसने एग्ज़ाम डेट जारी कर दी है। तो मार्च एंड तक तो हमारे ये एग्ज़ाम चलेंगे, ठीक है। और अब बात करते हैं DSSB TGT की। तो TGT का एग्ज़ाम नहीं होगा अभी, क्योंकि इसके पहले होगा तो DSSB PGT का एग्ज़ाम होगा, उसका डेट <coughs> उसकी डेट अनाउंस होगी, क्योंकि 8 मार्च तक तो अपने TGT के फॉर्म ही फिल होने हैं, ठीक है। और फॉर्म फिलिंग के बाद कुछ टाइम उन्हें चाहिए होता है। तो हमारे हिसाब से मे बी ये एग्ज़ाम मई में जाएगा। मई के पहले एग्ज़ाम हमारा DSSB TGT का नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत ही रोस्ट सिलेबस होता है और उसमें हमें तैयारी के लिए टाइम चाहिए होता है। और टाइम के अलावा हमारे 8 मार्च तक फॉर्म फिल हो रहे हैं, बहुत से बड़े लेवल पर फॉर्म फिलिंग होती है, बहुत से फॉर्म डाले जाते हैं। तो उसके लिए <clears throat> एग्ज़ाम सेंटर बनाना, एडमिट कार्ड अलाउ करना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो इतनी जल्दी कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। तो अगर आप लॉजिकली सोचेंगे तो आपको, आपको आंसर खुद ही मिल जाएगा कि अगर DSSB TGT का exam, TGT, math, social science जो भी सब्जेक्ट है आपका, उसका एग्ज़ाम अभी नहीं होगा। जब तक अपने TGT exam से पहले PGT का एग्ज़ाम होगा, देन हमारा TGT का एग्ज़ाम होगा, क्योंकि अभी 8 मार्च तक हमारे फॉर्म ही फिल होने वाले हैं। और जो ये टीचिंग में जो भी लोग हैं जो यूट्यूब पर अफवाह, अफवाह उड़ाते हैं या जो बर्डन डालते हैं कि विद इन 25 डेज़ में एग्ज़ाम करा लिया जाएगा, फॉर्म फिलिंग के बाद ओनली 25 डेज़ का टाइम दिया जाएगा, तो <clears throat> हम नहीं चाहते कि ये उनकी बात सत्य हो, पर मुझे ऐसा लगता है कि बैच के यानी कि बैच हमारा कितना बिक जाए, कितने हमारे टेस्ट सीरीज बिक जाएँ, मतलब इन चक्कर, इन सब के चक्कर में बच्चों के ऊपर बर्डन डाला जाता है कि उन्हें एक ऐसा माइंड सेटअप किया जाता है कि जल्द से जल्द हमारे, मतलब कोई कह देगा ना एग्ज़ाम डेट आ गई तो हम लोग सीधे हमारे दिमाग में बैच आता है कि चलो बैच ले लेते हैं, उससे जल्दी से जल्दी मेन मेन पढ़ लेंगे, ठीक है।
तो मेन मेन का तो भाई अब ज़माना गया, आपको डीपली पढ़ाई करनी होगी। अगर आप tgt social science के स्टूडेंट हैं तो आपको एनसीईआरटी रीडिंग करनी होगी, वो भी सिक्स के, सिक्स से लेकर टेंथ तक तो आपको करनी ही है। बाकी आपको geography और economics के लिए आपको इलेवन एंड ट्वेल्थ तक का भी सिलेबस फाइंड करना होगा, ठीक है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास नाइन्थ क्लास की भूगोल की बुक रखी है, geography की बुक रखी है। मैं तो अपनी बुक से ही पढ़ रही हूँ, बाकी मैं किसी का बैच नहीं लिया है क्योंकि बैच से पढ़ना, मैंने बहुत सारे बैच लिए हैं बट मुझे नहीं सूटेबल लगा। EMRS tgt का पेपर दिया था, तब से मुझे रियलाइज़ हुआ कि बैच लेना एक बेवकूफ़ी है, क्योंकि EMRS tgt social science का जिसने पेपर दिया उसको पता है कि उसमें फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं आए थे, सारे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन थे और वो भी NCERT line to line उठाए गए थे। अगर जिनकी एनसीईआरटी क्लियर थी उन्होंने ये एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है। तो I hope आप लोग मेरी बात समझ पा रहे होंगे, ठीक है। थोड़ा अपना माइंड भी यूज किया कीजिए, इतनी जल्दी घबरा मत जाया करिए कि यूट्यूब वालों ने कह दिया कि इतने दिन में ये एग्ज़ाम हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, आप घबरा गए तुरंत ये बैच ले लिया, वो बैच ले लिया, पैसों का भी ध्यान नहीं किया। तो भाई पैसे मायने नहीं रखते, पर हमें कंटेंट भी तो अच्छा मिले। हमारी सालें बर्बाद होती हैं, बड़ी मुश्किल में टीचिंग के एग्ज़ाम आते हैं, ठीक है। उसको देने के लिए हमारे पास सही स्ट्रेटजी और सही प्लान होना चाहिए। सब लोग मेहनत करते हैं, हम लोग, हम और आप दिन रात एक कर रहे हैं, तो आप लोग घबराएँ मत, अच्छे से तैयारी रखें। हाँ, बस मैं ये कहना चाहूँगी कि आपको मार्च April तक अपना April तक अपना पूरा सिलेबस डन कर लेना है और ये मत सोचना कि April तक सिलेबस ही करेंगे उसके बाद प्रैक्टिस करेंगे, तो ये बहुत ही गलत तरीका होगा। आप पढ़ते जाइए, साथ के साथ प्रैक्टिस करते जाइए। अगर मई में एग्ज़ाम होता है तो आपके, आपका सिलेबस एंड प्रैक्टिस दोनों ही कंप्लीट होंगे, क्योंकि dsssb में टाइम मैनेजमेंट का बहुत ज़्यादा गेम होता है। तो प्लीज़ <clears throat> अगर आप लोग हमारे डेली टारगेट से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें एंड telegram link से जुड़ जाएं। उसमें मैं अपना <clears throat> daily target आपको शेयर करती हूँ और आप उससे पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। जब तक आप टारगेट या रोड मैप नहीं तैयार करेंगे तब के, तब तक आपकी पढ़ाई नहीं होगी। तो आज से ही अपना एक रोड मैप प्लान कीजिए, उसके बाद <clears throat> अपने डेली टारगेट बनाइए, टाइमिंग बनाइए कि हमें कब से कब पढ़ना है, ठीक है। और रोड मैप बनाइए और डेली टारगेट इतना बनाइए कि जिससे आप उसे अचीव कर सकें, आपको एक डीमोटिवेशन ना आए कि मैं अपना टारगेट पूरा नहीं कर सकती, यानी कि फ्लेक्सिबल टारगेट होना चाहिए आपको। अगर आप मुझसे रोड मैप चाहते हैं और आप डेली टारगेट चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना और टेलीग्राम लिंक से जुड़ जाएं, क्योंकि टाइम ज़्यादा नहीं रहता है कि मैं डेली टारगेट का वीडियो बनाऊं। सिर्फ मैं डेली टारगेट की <coughs> पिक्चर टेलीग्राम पे शेयर कर सक कर देती हूँ, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। बाकी CTET paper two social science के लिए एनसीईआरटी सीरीज चला रखी है मैंने। अगर आपके कोई भी रिलेटिव हैं जो CTET paper two social science की तैयारी कर रहे हैं तो उनको ये <clears throat> मेरा चैनल शेयर कर देना, जिससे वो हमारी एनसीईआरटी सीरीज से जुड़ जाए। तो गाइज I hope ये वीडियो आपको हेल्प करेगी and thank you, take care and bye bye.